udaipur जिला कलेक्टर ताराचंद मीना ने जिला कलेक्ट्री परिसर में जिला शांति एवं अहिंसा प्रकोष्ठ के संचालन के लिए कक्ष आवंटित किया है। महात्मा गांधी जीवन दर्शन समिति एवं शांति एवं अहिंसा प्रकोष्ठ udaipur के संयोजक पंकज कुमार शर्मा ने सोमवार को कक्ष का उद्घाटन किया। कक्ष के उद्घाटन से पूर्व दिल्ली गेट स्थित शांति आनंदी स्मारक से पैदल चलकर जिला परिषद कार्यालय तक पहुँचे। पैदल यात्रा के दौरान कांग्रेस जन हाथों में तिरंगा लिए और सिर पर सफेद टोपी पहनकर शामिल हुए। आपको बता दें कि शांति एवं अहिंसा प्रकोष्ठ को वर्ष 2021-22 में निदेशालय के रूप में स्थापित करने की घोषणा की गई थी। इस निदेशालय के माध्यम से राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के जीवन दर्शन, विचारों एवं सिद्धांतों को जन जन तक पहुँचाया जा सके, यही उद्देश्य रहा है। पंकज कुमार शर्मा ने बताया कि जिला कलेक्ट्रेट का धन्यवाद करते हुए कहा कि अब कक्ष मिल जाने से वे आसानी से कार्य कर पाएँगे। शर्मा ने कहा कि राजस्थान देश में शांति एवं अहिंसा निदेशालय विभाग का गठन करने वाला प्रथम राज्य है। इस निदेशालय के जरिए शांति और अहिंसा के क्षेत्र एवं गांधी दर्शन से जुड़े कार्यों की जानकारी देने से संबंधित प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रदेश और संभाग स्तर पर हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की मंशा देश की आज़ादी में अहम योगदान देने वाले और तथ्यों से आधारित इतिहास के बारे में नई पीढ़ी को अवगत करवाना है और अब इसी दिशा में हम कार्य करेंगे। कक्ष मिला जाने से अब लोगों को भी आसानी होगी हम तक पहुँचने में।
गांधीवादी नेता, हम सबके संरक्षक माननीय श्री अशोक गहलोत जी ने 2007 में महात्मा गांधी जीवन दर्शन समिति का गठन राजस्थान में किया। उसके बाद से लगातार पाँच दिवसीय, तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविरों का कैंप का आयोजन, चाहे सरकार में थे चाहे सरकार में नहीं थे, लेकिन राजस्थान की जनता को उन्होंने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के जीवन दर्शन समिति के माध्यम से एक संदेश देने का प्रयास किया। और ये आप देख रहे हैं कि सत्य के प्रयोग और महात्मा गांधी की जो जीवन दर्शन समिति जो किताब है, इसकी हज़ारों लाखों प्रतियां माननीय अशोक गहलोत जी ने राजस्थान के तमाम स्कूलों में, कॉलेजों में, खेल के मैदानों में वितरित की। उनका मैं आभार व्यक्त करता हूं और मैं आपको विश्वास दिलाऊंगा कि मैं नियमित रूप से यहाँ आऊँगा और झाला साहब के नेतृत्व में, गोपजी भाई साहब के नेतृत्व में, सज्जन भाभी जी के नेतृत्व में हम जनता के और कार्यकर्ताओं की आवाज़ बनकर उनकी समस्याओं को निराकरण करने का प्रयास करेंगे। मैं संभागीय आयुक्त राजेंद्र जी भट्ट साहब का इस मौके पर याद करना नहीं भूल सकता। हमारे लोकप्रिय जिला कलेक्टर आदरणीय मीणा साहब ने इस कार्यालय को उद्घाटन, इस कार्यालय को देने में मुझे पूरा सहयोग प्रदान किया। हमारे एडीएम एडमिनिस्ट्रेशन ओपी बुनकर साहब, हमारे एसीओ साहब, उन सबका मार्गदर्शन पिछले कई सालों से मुझे मिला है।